नमस्कार, मैं हूं आपके साथ राहुल सौमित्र। आप देख रहे हैं DopharWar और DopharWar में जो आज का विषय है जिस पर हम बहस करने जा रहे हैं वो चाणक्य के मिशन यूपी पर। चूंकि सभी की नजर यूपी में है और यूपी में ही समाजवादी, बसपा और आरएलडी का गठबंधन भी हुआ है। यूपी में ही इस बार सोनिया गांधी तो प्रचार करेंगे ही, लेकिन साथ-साथ प्रियंका गांधी प्रचार करेंगी। प्रियंका गांधी वाड्रा भी राहुल गांधी के साथ। और कांग्रेस ने पहली बार पश्चिमी उत्तर प्रदेश और साथ ही साथ पूर्वांचल के प्रभारी को अलग-अलग जिम्मेदारी दी है। तो 2019 लोकसभा चुनाव में 2014 की तर्ज पर उत्तर प्रदेश में नतीजे दोहराने के लिए बीजेपी ने पूरी तरह से कमर कस लिया है। बीजेपी ने अपने बूथ मैनेजमेंट के जरिए सपा बसपा गठबंधन और कांग्रेस के प्रियंका गांधी वाड्रा कार्ड को मात देने की रणनीति बना ली है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह आज कानपुर, बुंदेलखंड और अवध क्षेत्र के बूथ अध्यक्षों को जीत का मंत्र देंगे। चूंकि इनका गठबंधन हुआ है और प्रियंका गांधी चुनाव प्रचार में उतर रही हैं, इसलिए बहुत स्वाभाविक है कि जीत का मंत्र बदला होगा। बीजेपी अपना बूथ सबसे मजबूत का अभियान चला रही है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव की तैयारी का श्री गणेश करने के लिए बीजेपी अध्यक्ष बुधवार को यानी आज कानपुर और लखनऊ पहुंचेंगे। बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष ने जो भारत समाचार को जानकारी दी है, उन्होंने कहा है कि कानपुर में निराला नगर मैदान में कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र के करीब 25,000 बूथ अध्यक्षों और जिला क्षेत्र और प्रदेश के पदाधिकारियों को संबोधित करेंगे। कानपुर के बाद अमित शाह अवध क्षेत्र के 13 जिलों के 28,000 बूथों के अध्यक्षों को लखनऊ में जीत का टिप्स देंगे, मंत्र देंगे। शाह लखनऊ के स्मृति उपवन में अवध क्षेत्र के 16 लोकसभा सीटों के बूथ अध्यक्षों को चुनाव के लिए पार्टी के दिए गए कार्यक्रमों और अभियानों से लेकर मतदाताओं को बूथ तक पहुंचाने का लक्ष्य देंगे। यानी उधर अगर देखा जाए तो सपा, बसपा और आरएलडी अपने गठबंधन की तैयारी में जुटे हुए हैं। इधर चाणक्य यानी कि अमित भाई शाह अपने लक्ष्य पर उतर गए हैं और मिशन, मिशन यूपी को साधने के लिए अपना बूथ सबसे मजबूत का नारा भी दे रहे हैं। आज हम बहस इसी विषय पर करेंगे।
तो जो आज हमारी डिबेट का अहम हिस्सा होगा कि इधर भारतीय जनता पार्टी की तैयारी तो पूरी है, चूंकि अब महज अगर आप देखे, देखा जाए तो बामुश्किल 90 दिन से भी कम का वक्त बचा है लोकसभा चुनाव में, क्योंकि पिछला चुनाव 7 अप्रैल 2014 को हुआ था। अगर उस लिहाज से देखा जाए तो 90 दिन से कम का वक्त है। ऐसे में क्या तैयारी है? देखिए, हम आपको कुछ एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये बूथ अध्यक्षों का सम्मेलन है, यहां पर बुलाया गया है। ये कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र की तस्वीरें हैं, जहां पर सबका साथ सबका विकास के नारे के साथ साथ सभी बूथ अध्यक्षों को बुलाया गया है। यूपी की 80 सीटों पर जीत हासिल कैसी की जाए, क्योंकि 2014 में जो ऐतिहासिक स्थिति थी भारतीय जनता पार्टी की, इकहत्तर सांसद तो मात्र भारतीय जनता पार्टी के थे और दो उनके सहयोगी दलों के, यानी 80 में से तिहत्तर तो भारतीय जनता पार्टी के साथी थे। तो इस कार्यक्रम में आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राज्य चुनाव प्रभारी जेपी नड्डा और सह चुनाव प्रभारी नरोत्तम मिश्रा, दुष्यंत गौतम और गोवर्धन झड़ापिया मौजूद होंगे। हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़े हुए हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि चा, चाणक्य का मिशन यूपी तो तैयार हो गया है, आप लोग क्या कह रहे हैं। अभिजीत श्रीवास्तव जी हैं, ये आरएलडी के प्रवक्ता है, और साथ ही साथ जितेंद्र वर्मा जी हैं, ये समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं। मैं सबसे पहले जितेंद्र जी आप ही से शुरुआत करना चाहूंगा। चाणक्य तो मिशन यूपी को फतेह करने पर निकल गए हैं, अपना बूथ सबसे मजबूत, और आप लोग तो अभी मुझे लगता है कि सीटों को लेकर ही उथल पुथल मच रही होगी कि कौन सीट पर सपा लड़ेगी, कौन सीट पर बसपा लड़ेगी, कौन सीट पर आरएलडी लड़ेगी। अब तो एग्जाम की बारी आ गई, जो करना था वो लो तो आप लोगों ने कर लिया, अब एग्जाम देने की बारी आ गई, जनता के सामने जाने की बारी आ गई। अब जनता पूछेगी आपने कितना आंदोलन किया, आप कहां कहां पर गए, हमारे दुख दर्द को आपने कितना विधानसभा में उठाया, तो आप तो विधानसभा चलने ही नहीं दिए, तो ये भी तो जनता पूछेगी आपसे।
देखिए, समाजवादी पार्टी की बूथ स्तर की तैयारी सबसे जबरदस्त है पूरे देश में।
अच्छा,
हमारी बूथ कमेटियां भी तैयार हो गई, बूथ कमेटियों के पूरे प्रदेश में सम्मेलन भी हो चुके हैं और उनकी बैठकें लेकर हम लोग उसकी समीक्षा भी कर चुके हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब केवल चुनाव आने की और मतदान की तारीख का इंतजार हमारे कार्यकर्ता और इस प्रदेश की जनता कर रही है।
हम्म।
समाजवादी पार्टी और बसपा का गठबंधन देश में सबसे शक्तिशाली और मजबूत गठबंधन है।
हम्म।
जो विजन विहीन भाजपा और चाणक्य और समुद्रगुप्त बता के मैदान में आ रहे हैं।
हम्म।
विजन विहीन भाजपा के पास अब कोई विकास का काम तो है नहीं।
ये बहुत बड़ा बहुत बड़ा बहुत बड़ा आरोप है।
सुन लीजिए, विकास का तो काम है नहीं।
जितेंद्र जी, विजन विहीन क्यों है?
विजन विहीन भाजपा अब केवल प्रचार प्रसार और विज्ञापन के सहारे चुनाव मैदान में है।
हम्म।
नोटबंदी का एक भी फायदा ये गिना नहीं पाए। राष्ट्रीय मुद्दों पर इनकी केंद्र सरकार सुपर फ्लॉप रही। आपने काला धन लाए नहीं, आपसे भ्रष्टाचार रुका नहीं, आपसे नौ करोड़ नौ करोड़ नौकरी दी नहीं गई, आप उसमें सुपर फ्लॉप रहे, आप गंगा सफाई कर नहीं पाए, आपने किसान की आत्महत्या को रोक नहीं पाया, पचास हजार किसान आत्महत्या कर चुका है।
अच्छा आप आप कुंभ गए? आप प्रयागराज की धरती पर जो आयोजित हो रहा है कुंभ, वहां गए? आप कह रहे गंगा की सफाई नहीं हुई, आपने देखा?
तुम उतने
आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष डुबकी लगा के आए सर वहां पे।
उतने उतने एरियो को इन्होंने अपनी इज्जत बचाने के लिए साफ किया है, उतने एरियो को छोड़कर आगे चले जाइएगा और हमको आप डुबकी लगा के दिखा दीजिएगा सौमित्र जी।
हम्म हम्म
वहां डुबकी लगाने से आपको कई बीमारियां हो सकती हैं। गंगा सफाई के नाम पर हजारों करोड़ रुपया इनकी सरकार और अधिकारी बंदर बांट करके खा गए। गंगा सफाई के नाम पर हमारी सरकार में तो कुंभ हुआ था, इनकी सरकार में तो अर्ध कुंभ हुआ है।
हम्म। अच्छा अच्छा एक चीज एक चीज जी, जितेंद्र जी ठीक है, कोई बात नहीं, आप महाकुंभ करवाइए, कुछ भी करवाइए, लेकिन जरा ये बताइए, जब जनता ये पूछेगी कि जितेंद्र वर्मा जी ये बताइए कि उनके पास तो प्रधानमंत्री के कैंडिडेट क्लियर है नरेंद्र मोदी, आपके पास कौन सा चेहरा है?
जी
कंफ्यूजन की स्थिति क्यों है? एग्जाम में जा रहे हैं तो आपकी तैयारी क्या होगी, रणनीति क्या होगी, आप बनना क्या चाहते हैं, ये तो समझ में आ नहीं रहा है।
जी
आप प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, बनवाना चाहते हैं, किसको बनवाना चाहते हैं? बड़ी कंफ्यूजन की स्थिति है ना जितेंद्र जी।
देखिए, देश में आज देश में बड़ा मुद्दा प्रधानमंत्री बनना नहीं है।
अच्छा,
आज देश में बड़ा मुद्दा यह है कि देश को जो विकास के मार्ग से पथभ्रष्ट किया गया है, जो देश विकास के मार्ग इर्द गिर्द घूमना चाहता है, उसको धर्म के इर्द गिर्द घुमाया जा रहा है, उसको मंदिर मस्जिद के इर्द गिर्द घुमाया जा रहा है।
प्रधानमंत्री हटाना।
उन जुमलों से बचाने के लिए गठबंधन बना है।
अच्छा एक मिनट जितेंद्र जी, थोड़ा ऑथेंटिक बात कीजिए।
जी।
क्या ये बताइए, उज्ज्वला गैस योजना के तहत लोगों को गैस नहीं मिली, लोगों के घरों पर बिजली नहीं चली, क्या आज भी ये स्थिति है कि सभी इलाकों में 24 घंटे बिजली आ रही है बिना किसी भेदभाव के? क्या ये उत्तर प्रदेश में नहीं हो रहा है? क्या उत्तर प्रदेश विकास की ओर बढ़ता हुआ नहीं दिख रहा है? आप ये कह रहे हैं?
देखिए, जितनी भी बिजली आ रही है उत्तर प्रदेश में 12 बिजली के कारखाने माननीय तत्कालीन मुख्यमंत्री अखिलेश जी ने लगाए थे और 8000 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया था, उसकी बदौलत मिल रही है।
हाँ, हम्म हम्म अभिजीत श्रीवास्तव जी ठीक है, जितेंद्र वर्मा जी हो गया।
लेकिन फिर भी
अभिजीत श्रीवास्तव जी, क्या किसानों की समस्या को लेकर भारतीय जनता पार्टी इतनी गंभीर आपको नहीं दिखाई देती? भारतीय जनता पार्टी तो ये क्लियर कह रही है, चाहे किसानों की आय दोगुनी करने की बात हो, किसानों की फसल बीमा की बात हो, वो हर चीज का ख्याल रख रहे हैं, चाहे गन्ना भुगतान की बात हो।
सौमित्र जी सौमित्र जी, भारतीय जनता पार्टी ने किसानों के हित के लिए क्या किया?
हम्म
अभी विगत दिनों में महाराष्ट्र, विदर्भ, उत्तर प्रदेश, बुंदेलखंड का किसान किस तरीके से लामबंद होकर रामलीला मैदान में उतर आया था।
हम्म हम्म
अगर भारतीय जनता पार्टी ने किसानों के हित के लिए इतना कार्य किया होता, आप किसान कर्ज माफी की बात कर लीजिए, किसान फसल बीमा की बात कर लीजिए, एमएसपी के मूल्यों की बात कर लीजिए, तो आप देखिए भारतीय जनता पार्टी हर स्तर पे फेल्योर साबित हुई है।
हम्म
अब चूंकि आपने किसानों की बात की तो मैंने पहले उसको कह दिया, लेकिन आपने जो आज अपना ये चलाया है डिबेट, जिस मुद्दे पे चलाया है, आपने अमित शाह जी को चाणक्य की संज्ञा दे दी।
हम्म
चाणक्य को समझने के लिए चाणक्य के जहनीत को भी समझना बहुत आवश्यक है।
हम्म
आप मैंने I have told at several time कि भारतीय जनता पार्टी के ये जो चाणक्य हैं, ये स्टॉक ब्रोकर थे और स्टॉक ब्रोकर की वो जहनीत अब भारतीय जनता पार्टी में काम कर रही है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, इसलिए आपको शून्य पे ला दिया?
नहीं नहीं,
नहीं, आपको तो शून्य पे ला दिया ना। मतलब ये जनता का कमेंट है, मे, मेरा मेरा कमेंट नहीं है।
ठीक है, उन्होंने शून्य पे ला दिया, शून्य पे वो भी थे, वो भी शून्य पे, वो भी शून्य पे थे, सुन लीजिए, वो भी शून्य पे थे, लेकिन वही जहनीत लेकर के आज जोड़ गांठ करके वो कहाँ पहुंच गए, छुपा हुआ नहीं।
हाँ। हम्म
और दूसरी चीज ये कि आज अमित शाह जी उत्तर प्रदेश में जो रैली कर रहे हैं, वो उनकी हताशा और निराशा है, वह प्रियंका गांधी के कांग्रेस में आ जाने से नहीं है, वो समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के मजबूत गठबंधन के कारण है।
हम्म हम्म अच्छा,
और कांग्रेस भी अगर उनके पोजीशन में स्ट्रांग अपोजिशन लेकर खड़ी हो रही है तो यह उनके लिए चिंता का विषय है।
हम्म बहुत, हाँ,
और आज सुन लीजिए, आज आज सुनिए, आज सुनिए, आज सुनिए, आज सुनिए, आज सुनिए, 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 मैं, मैं यथार्थ बात कह रहा हूं, मेरी, मेरी कोई किसी सहानुभूति नहीं है, आप सुन लीजिए।
कांग्रेस के प्रति बड़ी सहानुभूति है आपको, आपका गठबंधन तो आपके जितेंद्र जी से बगल में। हाँ। हाँ हम्म हम्म
अभी अमित शाह जी यहाँ आ रहे हैं और वो अपने बूथ स्तर को किस तरीके से मजबूत करने की बात कर रहे हैं, ये आप लोग देख रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन आज प्रधानमंत्री जी परीक्षा पे चर्चा कर रहे हैं बच्चों से, आज का कार्यक्रम है, सुनिए सुनिए सुनिए, हाँ कर रहे हैं, वो अच्छी बात है, लेकिन आने वाले समय में जो अग्नि परीक्षा है उस पर भी चर्चा कर लें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय है।
हम्म ये ये अच्छी बात है। हम्म हम्म चंद्रमोहन जी, जो आने वाले समय की अग्नि परीक्षा है उस पर भी चर्चा की जानी चाहिए।
डिबेट में हूँ। जी जी।
जितेंद्र वर्मा जी ऐसा लगता है कि बड़े गुस्से में हैं, बड़े आक्रोश में हैं, और साथ ही साथ अभिजीत जी यहां पर हैं, सदफ जाफर जी हैं, कांग्रेस की प्रवक्ता ये लोग हैं, आपके साथ जुड़े हुए हैं। आपने बड़ी धैर्य से बात सुनी। एक चीज तो है कि अमित भाई शाह की तबीयत खराब थी, बहुत जल्दी रिकवर हुए और उसके बाद दौरे पर दौरे कर रहे हैं, तो इस बार तिहत्तर का आंकड़ा निश्चित तौर पर आपके जहन में होगा। एग्जाम है, जनता के बीच जा रहे हैं, तो प्राथमिकताएं क्या हैं? ये तो जो आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलते हैं, यानी दूसरे राजनीतिक दल, वो तो फेल बता रहे हैं आपको।
सौम्य सौमित्र जी, देखिए, ये अगर फेल नहीं बताएंगे तो ये चुनाव कैसे लड़ पाएंगे?
हम्म। हम्म।
इनको फेल बताना ही चाहिए और ये विरोध के लिए विरोध करना ही चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये और क्या करेंगे? इसमें महत्वपूर्ण बात यह है, मैं अपनी बात कहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अमित,
नहीं, मैं आपको बता दूंगा कुछ जो वो कह रहे हैं मैं आपको बताऊंगा।
काउंटर कैसे करें?
बोलिए बोलिए डॉक्टर चंद्रमोहन जी।
भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरण जी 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 भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अमित शाह जी भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं और भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ता लोकतंत्र का जो महापर्व आने वाला है चुनाव, उसके उसमें अपनी अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन कर रहे हैं।
हम्म।
हम हमेशा से हमने लोकसभा चुनाव में भी बूथ अध्यक्ष का सम्मेलन किया, हमने विधानसभा चुनाव से पहले भी बूथ अध्यक्षों के साथ संवाद किया। अब उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में एक बार फिर 2019 में हमने क्षेत्रीय स्तर पर हमारी पार्टी के द्वारा बूथ अध्यक्षों के ये कार्यक्रम रखे गए हैं प्रबोधन के।
हम्म। हम्म।
आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष बूथ अध्यक्षों का मार्गदर्शन करने आ रहे हैं। तो हम अब अब जिस समय समाजवादी पार्टी बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन होता है तो अखिलेश यादव जी ट्वीट करके कहते हैं कि पन्ना प्रमुख कहाँ गए, पन्ना प्रमुख उड़ गए।
हम्म।
आज हमारे पन्ना प्रमुख की, आज हमारे बूथ अध्यक्ष की चर्चा सर्वत्र है। मैं पूछना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के समय पर, भारतीय जनता पार्टी की योगी सरकार के समय पर अगर कोई काम नहीं हुआ प्रदेश में अराजकता थी, तो 75 जिले में से कितने जिलों में सौमित्र जी ये अखिलेश जी गए, कितने जिले में गए अजीत सिंह जी, कितने जिले में गए राहुल जी?
डॉक्टर चंद्रमोहन जी एक मिनट, आपके सारे सवाल मैंने ले लिया, चूंकि हमारे दर्शकों को प्रॉपर आवाज नहीं आ रही है, मैं जो आपने कहा है वो बता देता हूं।
आज क्योंकि ये जाने की स्थिति में ही नहीं थे। ये।
देखिए, अगर काम चंद्रमोहन जी ये सवाल कर रहे हैं कि ठीक है आप लोग ये कह रहे हैं काम नहीं हुआ, तो 75 जिलों में कितने जिलों में अखिलेश यादव ने दौरे किए, कितने जिलों में राहुल गांधी चले गए, कितने जिलों में प्रियंका गांधी चली गई? सदफ जाफर जी ये कह रहे हैं, डॉक्टर चंद्रमोहन जी वहां सीधे मेरठ से।
देखिए ऐसा है कि चले जाना, पहुंच जाना, कितने, पहली बात तो मुझे पूरी बात इनकी समझ में नहीं आई, आप किस कॉन्टेक्स्ट में कह रहे हैं मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है पहली।
हम्म। नहीं देखिए, उन्होंने क्यों कहा, सीएम योगी आदित्यनाथ लगातार दौरे कर रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं, उनके दुख दर्द को समझ रहे हैं और सभी 75 जिलों का वो दौरा कर चुके हैं।
हाँ हम्म हम्म अच्छा।
क्या उत्तर प्रदेश की स्थिति है उसे वो अपनी आंखों से देख कर आए हैं और उसे दूर करने की कोशिश में लगातार लगे हुए हैं, ये कह रहे हैं।
अच्छा, तो जिस तरह से वो दूर कर रहे हैं दुख, या तो उनको देख के अ, मजा आता है लोगों की तकलीफें, क्योंकि वो देखते हैं और फिर कुछ करते नहीं हैं, और अगर कर रहे हैं तो हमें क्यों नहीं दिखाई दे रहा है?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या हम उतने असमदेश, मतलब कि हमारे अंदर उतनी संवेदनाएं तो हैं ही कि हमें दिखाई तो दे। अगर वो अच्छा कर रहे हैं तो हम समर्थन करेंगे, अच्छे कामों का हम क्यों नहीं समर्थन करेंगे?
हम्म। हम्म।
भाई वो सवर्ण बिल लाए थे, हमने समर्थन किया, तो आप करें तो दिखाई तो दे, यहाँ तो दिखाई नहीं दे रहा है।
हम्म।
किसान मर रहा है, सुना कि गन्ना किसान जो है वो घेरे बैठा हुआ है कि मिल उसको जब तक दाम नहीं मिलेगा उसको 20-20 दिन करके बकाया किया जा रहा है, कहीं जूते मोजे का घोटाला है, कहीं डस्टबिन का घोटाला है, तो वो क्या कर रहे हैं? दौरे करना, जाकर चीजों को देखना और उसके बावजूद कुछ ना करना, ये तो बेहद शर्म की बात है।
तो मैं तो इस बात पे हैरान हूँ कि जाके किया क्या?
इसके अलावा कुछ नहीं दिखाई देता है।
कम से कम एक ऐसी पार्टी जो अपनी चीजों की बात कर रही है, कम से कम मिनिमम हम इनकम की बात तो कर रहे हैं, या हम किसी और चीज की बात तो कर, हम कहीं दौरा करके नहीं पता चलता है।
अरे हम देख रहे अरे हम कर रहे हैं, अरे हमने कुछ नहीं किया है। आप 80 सीटों पर चुनाव लड़ने की हैसियत नहीं है आज। आज सब लोग इकट्ठे मिलकर चुनाव लड़ रहे हो आप।
आजकल जो है सोशल मीडिया है, आजकल मीडिया है, आजकल अखबार हमेशा से थे, उससे भी पता चलता है कि किसान मर रहे हैं।
आज समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, कांग्रेस, राष्ट्रीय लोकदल, सबको इकट्ठा कर दिया हमने। तो हम तो एकता के सूत्र में आपको बांध
जाके अपनी आंखों से देख के आपने
डॉक्टर चंद्रमोहन,
दिए। ये हमारी उपलब्धि है कि
क्या कर लिया?
देखिए एक सवाल है चंद्रमोहन जी, थोड़ा सा प्रॉब्लम है सर, आपकी आवाज हमारे मेहमानों तक नहीं आ रही है, इसलिए मुझे आपकी बात इन लोगों तक पहुंचानी पड़ रही है।
हमने एकता के सूत्र में आपको बांध दिया है।
सर आप बने रहिएगा हमारे साथ। देखिए जितेंद्र वर्मा जी और सदफ जी डॉक्टर चंद्रमोहन मेरठ से ये कह रहे हैं, अगर हमने काम ना किया होता तो आप सब इकट्ठे एक ना होते, अलग अलग चुनाव लड़ते, अस्तित्व बचाने के लिए आप एक हो गए, इन्होंने काम ही किया, यही नतीजा है, ये कह रहे हैं।
इसका जवाब किसे देना है?
आपको भी देना है, जितेंद्र जी को भी देना है।
अच्छा
पहले कौन देगा?
पहले सदफ जी देंगे, आप दीजिए।
देखिए, ऐसा है,
शुरुआत प्रियंका गांधी को लॉन्च कर दिया, वो कह रहे हैं प्रियंका गांधी तो पहले भी काम कर रही थी अमेठी और रायबरेली में।
प्रियंका गांधी जी को लॉन्च नहीं किया गया है।
अच्छा।
कांग्रेस कभी भी इस तरह से यकीन नहीं करती है कि कोई भी ऊपर से आ जाए और काम करने लगे।
हम्म।
प्रियंका जी जुड़ी रही हैं, अपनी उन्होंने कैंपेनिंग भी करी है, लोगों के बीच में जनसंपर्क भी रहा है, वो दौरे भी करती रही हैं।
हम्म,
हम्म।
तो ये कोई उनके लिए राजनीति, उनके लिए कोई नई चीज नहीं है। जो परिवारवाद का आप इल्जाम लगाते हैं,
अच्छा सदफ जी, आप आप मानती है ना कि वाकई देखिए सब लोग तो एक हो ही गए ना, उन्होंने काम किया, अगर वो मजबूत वो मजबूत ये मजबूत परीक्षार्थी थे, एग्जाम में जाने से पहले आप लोग सोचे कि हम भी हम अगर हम लोग सब एक साथ नहीं आएंगे तो हो सकता है हम फेल हो जाएंगे।
भाई एक क्यों नहीं होंगे? ये काम के खिलाफ नहीं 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 नहीं, हम फेल इसलिए नहीं होंगे।
हाँ।
आपको हमारे साथ आने से पहली बात तो बीजेपी इतनी खलबलाई क्यों है? क्योंकि बीजेपी के खुद इतने सारे घटक दल उनके साथ हैं।
हम कहाँ खल बुलाए, हम तो कह रहे हैं आपसे, हम मैं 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 तो मेरा बूथ सबसे मजबूत, मेरा बूथ सबसे मजबूत, ये संकल्प लेकर हम उतर रहे हैं।
आप अकेला देखो देखो शेर आया तो शेर जो है इतनी बड़ी जमात लेके क्यों आया? अकेले भी तो आ सकता था। तो अकेले नहीं है शेर, पहली बात तो शेर नहीं है, शेर की खाल में कौन है वो सब जान रहे हैं।
हमारा एकदम स्पष्टता है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आ रहे हैं, विलाप आप कर रहे हो, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष को फुर्सत नहीं है।
दूसरी बात यह है कि ये जो बात करते हैं कि सब साथ आ गए, साथ आ गए, तो एक क्रूर फांसीवादी कॉरपोरेट की सगी सरकार को फेंकने के लिए, उखाड़ने के लिए हमसे जो बन पड़ेगा हम करेंगे।
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आ रहे हैं, पूरे देश भर में जा रहे हैं, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष को तो छुट्टी मनाने विदेश जाना पड़ता है, बार बार रिचार्ज होने जाते हैं वो तो बाहर।
हम गठबंधन भी बनाएंगे, हम विपक्ष साथ में इलेक्शन भी लड़ेंगे, हम जनता के बीच जाके उनकी मदद, क्योंकि यहाँ पे मौका सत्ता का नहीं है, यहाँ पे है सत्ता का दुरुपयोग जो इन्होंने किया है, जिस तरह से देश को नीलामी की किगार पे लाके खड़ा कर दिया है, जिस
करिए आप, आपका स्वागत है, आपका स्वागत है। गरीब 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 का कल्याण जो हमने किया है, गरीब आपके लिए बैठा हुआ तैयार,
देखिए
तरह के झूठे
आपको
ये मैं ये मैं
वायदे किए हैं।
दौड़ाएगा, आपको गांवों में घुसने नहीं देगा।
ये मैं डॉक्टर चंद्रमोहन से सवाल लूंगा, लेकिन जितेंद्र जी सब लोग साथ तो आ गए ना, सपा बसपा को देखती नहीं थी, लेकिन अब साथ खड़े हुए हैं।
आज कांग्रेस के दफ्तर के पहले ताले खुलवाइए आप, जो ताले लगे हुए जगह जगह।
उनका कहना है ना कि हम काम कर रहे थे और हमारे काम से घबराए लोग, सोचे कि सत्ता में पता नहीं आए कि ना आए और अब कब आए, इसलिए सब लोग एक हो गए। इसका जवाब आप भी दे दीजिए, उसके बाद सदफ जी का सवाल लेंगे।
देश में देखिए, देश में गठबंधन पॉलिटिक्स की शुरुआत सपा बसपा के गठबंधन से नहीं हुई है, भारत की आज़ादी के बाद से चल रही है।
हम्म हम्म
अगर भाजपा को या माननीय नरेंद्र मोदी जी को सुन लीजिए, देखिए स्टेटमेंट पूरा होने दीजिए, नहीं नहीं स्टेट स्टेटमेंट पूरा होने दीजिए, मेरी स्टेटमेंट पूरी होने दीजिए।
नहीं, गठबंधन की बात नहीं, मैं सपा बसपा की बात कर रहा हूं, सपा बसपा क्या दो, हाँ।
अगर मोदी जी को, भाजपा को ये गुमान है कि वो शेर हैं, तो दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें और कह दें बयालीस दलों से आज से हम नाता तोड़ रहे हैं, और क्योंकि हम दाढ़ी वाले बब्बर शेर हैं इसलिए पूरे देश में सभी दल के खिलाफ अकेले चुनाव लड़ेंगे।
हम्म।
अभी अभी शेर अगर शेर की खाल उतारते पता चल जाएगा नकली खाल जो भाजपा के मोदी जी ने पहन रखी है।
उनका उन दलों से जितेंद्र जी देखिए गुमराह मत कीजिए दर्शकों को, उनका मनमुटाव भी नहीं था। उन 42 दलों से जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, कभी भारतीय जनता पार्टी का कोई मतभेद नहीं था किसी भी तरीके का, एक दो दलों को छोड़ दिया जाए तो।
अरे यूपी में राजभर जी जो है खुले
देखिए देखिए नोटबंदी का दंश आज भी जनता झेल रही
नहीं नहीं,
आम।
है, भूली नहीं है।
कोई गेस्ट हाउस कांड नहीं हुआ हमारा।
व्यापारी जीएसटी का दंश नहीं भूले हैं, विकास का मुद्दा इनके पास है नहीं, काम बताने के लिए कुछ है नहीं।
हम एक दूसरे गेस्ट हाउस कांड नहीं हुआ हमने। हमने ममता, हमसे हमारे साथ ममता बनर्जी थी, हमने उनका सम्मान बढ़ाने का काम किया।
25 करोड़ लोग देश में भूखे सो रहे हैं, 831 बच्चे रोज कुपोषण से मर रहे हैं, पचास हजार किसानों ने इस साढ़े चार साल में आत्महत्या किया है।
हमारे साथ मायावती जी थी, हमने उनका सम्मान बढ़ाने का काम किया। हमने गेस्ट हाउस कांड नहीं किया। आपने तो गेस्ट हाउस कांड किया, आपने कारनामे किए, आपने आपने जो हिंसा की राजनीति की।
इन्होंने रोजगार के सपने दिखाए, इन्होंने विकास के सपने दिखाए और देश की जनता के साथ भावनात्मक
आप बताओ, आप आप किस आधार, आप तो कहते थे कि हम
डॉक्टर चंद्रमोहन
भ्रष्टाचार किया,
सरकार में आएंगे
जी
इमोशनल करप्शन
सपा का ये
एक मिनट,
किया।
करेंगे, हम सरकार में आएंगे बसपा का ये करेंगे।
जितेंद्र जी प्लीज। डॉक्टर चंद्रमोहन जी सवाल ये कर रहे हैं, ये लोग ये कह रहे हैं कि एक इसलिए आए हैं।
आज आखिर ये स्थिति क्यों है? आप, आपको, आपको आज अड़तीस सीटों पर ले जाके हमने खड़ा कर दिया है, आप पर आज प्रत्याशी नहीं है।
चंद्रमोहन जी सवाल ले लीजिए प्लीज सर। आप, मैंने मैंने पहले ही बताया कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है मेरठ से जहां पर आप बैठे हुए हैं, हमारे दर्शकों को आवाज नहीं आ रही है, सिर्फ मुझे आवाज आपकी मिल रही है, दर्शक और साथ साथ हमारे दर्शक को तो मिल रही है लेकिन मेहमानों को नहीं मिल रही है। इसलिए मैं ये यहां से सदफ जाफर जी ये कह रही हैं, हम एक इसलिए हुए हैं, एकजुट इसलिए हुए हैं क्योंकि आपको जनता ने समर्थन दिया और उसके बाद आप संस्थाओं को प्रभावित करने की कोशिश कर रहे हैं, देश बचाने के लिए एक हुए हैं, ये कह रही हैं सदफ जी।
देखिए राहुल जी, आप जानते हैं कि देश में आपातकाल किसने लगाया? राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की संस्था जैसी संस्था पर प्रतिबंध लगाने का काम किसने किया? प्रेस की आजादी किसने छीनी? न्यायपालिका को प्रभावित करने का काम किसने किया? सिखों का कत्लेआम किसने किया? हर रो, हर महीने हर रोज पूरे पूरे देश भर में दंगा कौन कराता था? आप देखो, आजादी के इतने साल बाद भी सर पर मेला ढोने की प्रथा समाप्त नहीं हो पाई। आज हमने सर पर मेला ढोने की प्रथा समाप्त की, हमने गरीब को घर देने का काम किया, तो आज तो हम घर देने का काम कर रहे हैं। हम पूछना चाहते हैं, या लोग राष्ट्रीय लोकदल के प्रतिनिधि बैठे हुए हैं कि जिस जिले से ये आते हैं वहाँ राष्ट्रीय लोकदल की स्थिति में मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं पूछना चाहता हूं कि राष्ट्रीय लोकदल क्या कर रहा था? वो बताए कि अखिलेश यादव जी ने गन्ना के किसानों का कितना पेमेंट किया और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एक साल में कितना पेमेंट किया। आप तो गन्ना के किसानों को लेकर अखिलेश जी की सरकार का विरोध करते थे, आज उनका समर्थन कर रहे हो आप, तो किस आधार पर कर रहे हो? आपकी ना कोई नीति है ना कोई विचार है।
हम्म
चौधरी चरण सिंह जी की जो राजनीति थी, चौधरी चरण सिंह जी के जो विचार थे, उनको कुचलने का काम आपने किया है। तो लोग जो अपने विचारों को कुचलने का काम कर रहे हैं, कांग्रेस कहती है हमारा अतीत है, यही अतीत है कि आप कहां जाके खड़े हो रहे हो?
सदफ जी बड़ी क्लियर बात है। ठीक है चंद्रमोहन जी आ रहा हूं।
आप लालू प्रसाद यादव के साथ जाके खड़े होते हो।
सदफ जी बड़ी क्लियर बात है, इन साढ़े चार सालों में या पांच सालों में जो 2014 के बाद है, आपने जिस तरह से राजस्थान में जाकर काम किया, निसंदेह काम आप आपने वहां किया विपक्ष के तौर पर, वो विपक्ष की बेहतर भूमिका आपने उत्तर प्रदेश में नहीं निभाई। आपने ये कोशिश की, समाजवादी पार्टी आप लोगों ने सदन को चलने नहीं दिया, जब भी जनता के मुद्दे उठे आपने उसे दबाने की कोशिश की, बहस नहीं किया, बहस का मौका दिया गया, आप लोग वॉकआउट करके भागते रहे, ना ही जनता के बीच आप गए, ना ही जनता के बीच गए और आप ये कहे कि ये चीजें गलत हो रही है। वो कह रहे हैं कि सिर्फ बड़ी बड़ी बातें हैं, जनता के बीच में आप लोग नहीं जा रहे हैं।
भाई जनता के बीच में वो उनको दिख रहा है कि वो जा रहे हैं, जनता के बीच में जिस तरह से काम वो कर रहे हैं वो दिख रहा है।
हम्म। वो कह रहे हैं कि अगर जनता के बीच जाते आप लोग तो जो भारतीय जनता पार्टी ने विकास के काम किया है, प्रधानमंत्री आवास योजना लोगों को दिया है, जो शौचालय बनवाया है और जहां बिजलियां नहीं थी बिजलियां पहुंची है, जहां गैस सिलेंडर नहीं थे, वो तो मेरी कांग्रेस की बहन को दिखता, वो ये कह रहे हैं, और जितेंद्र जी को दिखता ये लोग गए हैं ही नहीं, लखनऊ में थे।
खंबे लगे, खम खंबे लगे तो बिजली नहीं, बिजली है तो आठ घंटे बारह घंटे बिजली नहीं।
हम्म
किसान आत्महत्या क्यों कर रहा है?
<laughs> ऐसी ऐसी तथ्यहीन बातें क्यों कर रहे हैं आप लोग?
उज्ज्वला गैस औरतों ने एक बार इस्तेमाल करी, दोबारा जाके नदी में क्यों फेंक आए? जूते हैं एक पैर के, दूसरे पैर का जूता घोटाला हो गया है। डस्टबिन जो दो सौ रुपए का था वो बारह सौ रुपए में खरीदा जा रहा है। इनके अपने एमएलए लिख रहे हैं कि भैया मेरे क्षेत्र में घोटाला हो रहा है, योगी जी जागो, है ना।
हम्म
तो ये सब कुछ है, लोग काम कर रहे हैं। अगर ये अपने क्षेत्र में जाते तो शायद इनको कांग्रेस के कार्यकर्ता दिखाई देते, क्योंकि ये जो हैं ये गाय
हम्म
<laughs>
गोबर में उलझे पड़े हुए हैं, प्रचार की सरकार चला रहे हैं, है ना। पहले तो राहुल जी ने कहा था ये सूट बूट की सरकार है, मैं तो कहती हूँ ये लूट झूठ की भी सरकार है।
और आप गौ कसों का गौ, गौ गौ कसी करने वालों का आप संरक्षण करने में लगी हुई हो।
तो सिर्फ लूट और झूठ, भ्रष्टाचार, हर तरह से ये लिप्त हैं।
समाजवादी पार्टी के पास में, कांग्रेस के पास में, राष्ट्रीय लोकदल के पास में केवल गौकसी करने वालों के संरक्षण के अलावा और कोई काम नहीं है।
इनको खुद पब्लिक में जाएं, इन लोगों से बात करें तो उनको अपने दर्द तो दिखाई देंगे, माओ की आंखों में आंसू तो दिखाई देंगे, गौ रक्षक तो दिखाई देंगे कि किस तरह से वो मार रहे हैं लोगों को, नफरत तो दिखाई देगी कि जो मंदिर मस्जिद कब्रिस्तान और शमशान के नाम पे ये फैला रहे हैं, कि लोगों में तो जाएं।
आप केवल गौकसों का संरक्षण कीजिए, आप गौकसी करने वालों को माला पहनाइएगा, आप अवैध स्लाटर हाउस चलाने वालों पर माला पहनाइए। आपके पास और कोई काम नहीं, आपके लिए गौ माता नहीं है, आपके लिए गौ माता नहीं है, इसलिए आप ये भाषा प्रयोग कर रही हो।
ये अभी जब कुछ खत कुछ नहीं होगा तो दंगे करवा देंगे, कुछ नहीं होगा तो ये इस तरह की बातें करेंगे।
आपके लिए आपके लिए गौ गौ अवयव का कोई मतलब नहीं है, आपके लिए गौ दूध का कोई मतलब नहीं है, आपके लिए नहीं है मतलब।
बस ये सरकार है इनकी। और ये सोचते हैं बड़ी बड़ी होर्डिंग लगा के बड़े बड़े मीडिया प्रचार, बेटी बचाओ बेटी का पच्चीस परसेंट जो है इन्होंने बर्बाद कर दिया प्रचार में।
आप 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 नहीं जानती, आप भारत को नहीं जानती, आपको नहीं दिखेगा। आप आप कहिए आप बहुसंख्यक की विरोधी हैं, आप गाय का अपमान नहीं कर रही हैं, आप बहुसंख्य वर्ग का अपमान कर रही हैं।
तो ये है इनकी सरकार, ये इनका काम है, ये ये करते रहे हैं और यही करेंगे। और जनता जाग गई है, जनता बेवकूफ नहीं।
यही कांग्रेस की है। शशि थरूर से लेकर आप सब लोग क्या कर रहे हैं सबने देखा है।
उत्तर प्रदेश की जनता को जो ये समझे थे कि बेवकूफ है, वो बेवकूफ नहीं है, वो एक एक चीज बहुत कायदे से ऑब्जर्व करती
शशि थरूर भी यही कर रहे हैं जो आप कर रही हो।
देखिए चंद्रमोहन जी, चंद्रमोहन जी, यहां मैं आ रहा हूं जितेंद्र जी।
है और जवाब देगी इनको।
सदफ जाफर जी ये कह रही हैं कांग्रेस की प्रवक्ता कि ठीक है हम ग्राउंड पर गए नहीं गए वो अलग विषय है, लेकिन आपने जो योजनाएं हैं आपकी वो सिर्फ आपके बैनर पोस्टर पर दिख रही हैं और कहीं नहीं दिख रही हैं, सिर्फ बैनर पोस्टर पर।
क्या ऐसा है?
नहीं राहुल जी, मैं कहूंगा, मैं राहुल जी कहूंगा, ये अभी गाय की बात कर रही थी, ये गाय का अपमान करने की बात कर रही थी। ये उत्तर प्रदेश है जहां गौ माता होती है और गौ माता का अपमान करने की बात कर रही है। आज हमने गौ तस्करी पर रोक लगाई है, ये गौ तस्करों की पैरोकार है कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, राष्ट्रीय लोकदल, ये गौ कसी करने वालों के समर्थन में खड़े हो रहे हैं।
देखिए डॉक्टर चंद्रमोहन कह रहे हैं कि आप लोग गौ माता का अपमान मत कीजिए, गौ तस्करी पर रोक लगाई।
आज हम जगह जगह काम कर रहे हैं, ये इसलिए ये बात कर रहे हैं।
इन्होंने ये कहा, जितेंद्र जी गौ माता का अपमान बर्दाश्त नहीं करेंगे भारतीय जनता
जी
गौ
पार्टी के
जी, अरे
माता का अपमान
नेता।
सुनिए, जी जी, सोलह,
कौन कर रहा है?
आप गाय गोबर में उलझे हुए कह रहे हैं।
अब सुन लीजिए, अब स्टेटमेंट सुन लीजिए।
हाँ।
सोलह राज्यों में गाय माँ है, जहां इन्हें गाय को माँ कह के वोट मिलता है, और जहां मांस कह के वोट मिलता है गाय को, वहां गाय मांस है।
हम्म हम्म।
इन्हीं के मंत्री मनोहर पर्रिकर कहते हैं मैं गौ मांस खाता हूं, गौ मांस एक स्वादिष्ट व्यंजन है।
कहीं नहीं है, ये आपकी सोच है, ये अखिलेश यादव की घटिया सोच है। अखिलेश यादव को हर जगह राजनीति दिखती है, समाजवादी पार्टी को हर जगह राजनीति दिखती है।
किरण रिजिजू केंद्रीय मंत्री कहता है मुझे गौ मांस खाने से कोई रोक नहीं सकता है, गौ मांस एक स्वादिष्ट व्यंजन है।
अरे आप तो अरे आप गंगा सफाई पर सवाल उठाते हो, आप जाके पूछ लो पूरे विश्व में आज उत्तर प्रदेश सरकार ने जो
ये लोग मां का व्यापार
केरला में कहा है।
कुंभ का
चलिए फाइनल कमेंट
करने वाले
भव्य आयोजन किया है,
है, लास्ट एक मिनट सर,
लोग हैं, मां का
इसकी चर्चा हो
प्लीज
व्यापार
रही है, इसकी
सर प्लीज।
करते हैं ये लोग।
प्रशंसा हो रही है। आज अखिलेश यादव उसी कुंभ में स्नान करने जाते हैं, अपने पाप धोने जाते हैं, और आप इस तरह की बात करते हो, आपको शर्म आनी चाहिए।
अभिजीत जी आप आप अपना कमेंट रखिए, क्या वाकई काम नहीं हो रहा है या आप लोग जा नहीं रहे हैं या अपने चश्मे से जनता को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं?
आज समाजवादी पार्टी की कोई
सौमित्र जी, आप मुझे थोड़ा समय दीजिए।
सर लास्ट
हैसियत नहीं है।
आपने मुझे एक एक
आप
मिनट में है,
बार दिया, सुन लीजिए,
पहले जाओ, पहले शिवपाल
लास्ट मिनट में है।
लास्ट मिनट पे सुन लीजिए मेरी बात।
यादव जी को बात करो, पहले आप फिरोजाबाद बचाने की चिंता करो।
आपने कहा गठबंधन हमने कर लिया,
आप फिरोजाबाद, मैनपुरी,
मैंने नहीं कहा सर, मैं
चंद्रमोहन जी ने कहा,
कन्नौज, बदायूं नहीं
हाँ चंद्रमोहन जी
चंद्रमोहन जी ने कहा, मैं उनके
बचा पा रहे, आप
बोलिए।
उनके उनके ही बिहाफ
हाँ
इसलिए विलाप कर रहे हैं।
पे इस बात को कर रहा हूँ।
हाँ
अरे साहब, हम तो दिल से दिल मिलाते हैं, आप तो
हाँ
इनके पास कुछ नहीं है।
डीएनए मिलाते हैं, बगैर डीएनए के गठबंधन नहीं करते हैं आप।
मैं कह रहा हूं इनको, इनके पास आज ये अपनी जो पांच सीटें हैं उन्हें बचाए पहले समाजवादी पार्टी।
तो कम से कम हम तो आपसे अच्छे हैं कि मन, मन की बात करने वाले मोदी जी, और मन से मन मिला के हम गठबंधन करते हैं, हम डीएनए तो मिलाते नहीं।
आज इनके साथ में शिवपाल यादव जैसे लोग नहीं है।
दूसरी चीज, आप आप सुन लीजिए, आपने कहा उज्ज्वला योजना की बात आपने की, उज्ज्वला योजना लोन है कि नहीं?
आज ये कहां जाके खड़े हुए? आज फिरोजाबाद में शिवपाल यादव और भारतीय जनता पार्टी का लड़ाई होने जा रही है, समाजवादी पार्टी
आप ये बताइए, सब्सिडी तो तब तक नहीं देते आप
नहीं
कहीं नहीं है।
जब तक
चलिए सर,
देते सब्सिडी।
अखिलेश यादव
समय बहुत कम है, आप
आज तक सब्सिडी के
विधानसभा विधान
सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया
पैसे का लोन नहीं चुकाता है।
परिषद नहीं जाते हैं, विधानसभा
हमसे जुड़ने के लिए।
Thank you
का
ये ये तो
very
चुनाव नहीं
नाइंसाफी है
डॉक्टर चंद्रमोहन जी
much.
सौमित्र जी,
लड़ते हैं,
आपका भी बहुत शुक्रिया सर,
ये ये
लोकसभा में नहीं है, किसी
समय कम था सर,
तो नाइंसाफी है।
सदन में नहीं है।
प्लीज।
क्यों नहीं है? सदन का सामना करने की ये टोंटी चोर ये कुछ नहीं कर सकते हैं।
सदफ जी आपका भी बहुत शुक्रिया और साथ ही साथ जितेंद्र जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो मिशन यूपी को फतेह करने के लिए अमित भाई शाह उत्तर प्रदेश की धरती पर आ चुके हैं और साथ ही साथ सपा बसपा गठबंधन कर चुकी है और प्रियंका गांधी बहुत जल्द उत्तर प्रदेश की धरती पर आने वाली है। बहुत बहुत धन्यवाद डिबेट देखने के लिए।